अयुद्या जो कि प्रभू श्रीराम का स्थान है और हम सब को पता है कि वहाँ पर प्रभू श्रीराम का एक भव्य मंदिर बनने जा रहा है लेकिन अयुद्या में प्रभू श्रीराम की मुर्ती की बिना अयुद्या अधूरी है इसी कमी को पूरी करने के लिए नेपाल से एक भवे शिला लाई गई है जिससे प्रभू श्रिराम की मुर्ती बनवाई जाएगी इस शिला को नेपाल की काली गंड़ की नदी से लाया गया है सिर्फ इतना ही नहीं साइंटिस्ट ने इस शिला को अच्छे से रिसर्च करके ही प्रभू श्रिराम की मुर्ती बनाने के लिए तै किया है तोकि बताय जा रहा है कि ये शिला करोडो साल पूरानी है और बताय जा रहा है कि अगर इस शिला से प्रभू श्रिराम की मुर्ति बनेगी तो फिर ये मुर्ति हजारों लाखों सालों से भी जादा लंबे वक्त तक ऐसे ही मजबूत रहेगी और इस शिला की अउध्या में पूजा भी हो चुकी है लेकिन कुछ लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं कहा जा रहे कि प्रभू श्रिराम की मुर्ति छनी हतोड़ी से नहीं बनवानी चाहिए खैर जैसी भी हो वो शिला नेपाल से अउध्या में आचुकी है और उससे प्रभू श्रिराम की मुर्ति बनवाई जाएगी कमेंट बॉक्स में जैसी रहाम जरू लिखना और मेरे वीडियो को लाइक करके चानल को सब्सक्राइब जरू करना